हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग आज के एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले कि टेक्नो फ़ोन में आप जब भी कॉल करते हो, यहाँ पर मैं आपको लाइव दिखाकर ही बोलूँगा। यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर आप जब भी कोई कॉल करते हो तो यहाँ पर आपका कॉल यहाँ से अगर आप डायल करके, नंबर डायल करके अगर आप यहाँ पर अगर कॉल लगाते हो तो, तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ दो सिम कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है कि सिम कार्ड वन या सिम कार्ड टू से हम कॉल करें। अगर आपके फ़ोन में दो सिम कार्ड है तो आप कर सकते हो, बट यहाँ पर अगर आप इस तरह से नहीं करते हो, आप डायरेक्ट यहाँ पर आपका नंबर शो हो रहा है, यहीं से अगर आप किसी नंबर को कॉल करते हो तो यहाँ से आपका कॉल कोई कोई एक ही सिम कार्ड से लग जाता है। आप चाहते हो कि आप सिम कार्ड टू से कॉल करें, बट यहाँ पर आपको सिम कार्ड वन से ही लग जाता है। अगर आप चाहे सिम कार्ड वन से करें तो आपको सिम कार्ड टू से लग जाता है। तो इस तरह के प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो और यहाँ पर अकाउंट Calling Account चेंज कैसे कर सकते हैं, हम जब चाहे जिस भी सिम कार्ड से चाहे यहाँ पर ऑप्शन आए उस तरह से हम कॉल कर पाए, तो यहाँ हम कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक जियो हेल्पलाइन इस पर कॉल किया, यहाँ पर आप देख सकते हो वन से कॉल लग चुका था, यहाँ पर मैंने कट कर दिया, सिम कार्ड वन से लग चुका है, बट यहाँ पर टू से नहीं लग पा रहा है। मैं दोबारा इस पर कॉल करूँगा, सिम कार्ड वन से लग जाएगा। तो इसको ठीक करने के लिए आपको एक सेटिंग मिल जाता है यहीं पर, उस सेटिंग से आपको कुछ फ़ायदा नहीं होगा। बहुत सारे लोग वहाँ पर सेटिंग करते हैं बट उनका प्रॉब्लम सेम ही रहता है। मैं दिखा देता हूँ कौन सा सेटिंग है। थ्री डॉट पर जाकर यहाँ से सेटिंग में जाकर यहाँ पर एक कॉलिंग अकाउंट मिल जाता है। यहाँ से आप किसी भी एक सिम कार्ड को सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर मैंने दो सिम कार्ड जियो का ही यूज़ कर रखा है। तो यहाँ से अगर मैं सिम कार्ड टू को सिलेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ से मैं अगर कॉल लगाता हूँ, यहाँ से अब मैं बैक आ जाता हूँ और यहाँ से कॉल लगाता हूँ अब मैं अपने फ़ोन, तो आप यहाँ पर देख सकते हो सिम कार्ड टू से यहाँ पर कॉल लग जाएगा, बट सिम कार्ड टू से ही लगेगा, सिम कार्ड वन से फिर नहीं लग पाएगा। तो इस तरह के प्रॉब्लम बहुत सारे आ रहे हैं। यहाँ से अगर मैं चाहूँ अब सिम कार्ड वन से लगाना तो ये फिर से मुझे वहीं पर जाकर वहाँ से मुझे अकाउंट स्विच करना पड़ेगा। तो इस तरह का प्रॉब्लम है। तो आपको एक सेटिंग मिल जाएगा जिससे आपको यहीं पर ऑप्शन आ जाएगा जहाँ से आप डायरेक्टली स्विच कर सकते हो। दो ऑप्शन आएंगे आपको सिम कार्ड वन और दो सिम कार्ड टू सेलेक्ट करने के लिए। तो चलिए उस सेटिंग की तरफ चलते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको चले जाना है फ़ोन की सेटिंग में, और फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद आपको नेटवर्क इंटरनेट वाले ऑप्शन में चले जाना है और यहाँ से आपको मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिल जाता है। मोबाइल नेटवर्क वाले ऑप्शन पर आपको चले जाना है और यहाँ पर चले जाते हो तो आपको एक ऑप्शन मिल जाता है। सॉरी, यहाँ पर तो कुछ नहीं दिख रहा है, मैंने गलत जगह आपको ले गया। यहाँ से मुझे बैक आ जाना है और यहाँ पर आपको सिम कार्ड का ऑप्शन में जाना है। सिम कार्ड का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, इस सिम कार्ड वाले ऑप्शन में आपको चले जाना है और यहाँ पर आप चले आते हो तो नीचे की तरफ आपको ऑप्शन मिल जाता है mobile data and calls and SMS messages. तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है कॉल्स का, कॉल्स वाले ऑप्शन पर आपको चले जाना है। और जब आप यहाँ पर चले जाते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर तीन ऑप्शन आ रहे हैं, ask every time and Jio four G, Jio five G. मैंने फाइव जी यहाँ पर नेम सेट कर रखा है ताकि मुझे पता चल सके कौन सा कौन सा सिम से मुझे कॉल्स आते हैं। तो यहाँ पर आपको जियो फोर जी और Jio five G, SIM one SIM two दिख रहा होगा और आस्क एवरी टाइम भी दिख रहा होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आस्क एवरी टाइम वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक कर देते हो तो यहाँ से आपका सेटिंग हो जाता है और यहाँ से आपको बैक चले आना है और अब आपको यहाँ पर कॉलिंग अकाउंट में आना है और यहाँ से आपको कोई भी नंबर डायल करना है। यहाँ से हम नंबर डायल करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से SIM card one, SIM card two, यहाँ पर सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ चुका है। मैं यहाँ से चाहूँ तो सिम कार्ड वन को सिलेक्ट करूँगा तो वन से कॉल लग जाएगा और मैं अगर टू को सिलेक्ट करता तो टू से कॉल लग जाएगा। तो आप इस तरह से यहाँ से आप इस सेटिंग को कर सकते हैं, कॉलिंग अकाउंट को बड़ी आसानी से स्विच कर सकते हो। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।